Hello everyone, welcome back to the channel. यहाँ पर हम रामसर साइट्स जो भारत में अभी नई घोषित की गई हैं और पुरानी भी, इन सबको यहाँ पर देखने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं, पहले बेसिक चीज़ें देखेंगे कि न्यूज़ में क्यों है अभी ये, हम क्यों इस पर बात कर रहे हैं, क्योंकि हमारी रामसर साइट्स जो हैं ये बढ़ गई हैं। पहले 75 थी, अभी 80 हो गई हैं। पाँच और ऐसी साइट्स हैं जिनको रामसर साइट्स का दर्जा दिया गया है। सबसे पहली बात, रामसर साइट्स कौन सी जगह होती हैं, तो वेटलैंड्स जो होते हैं उनके कंजर्वेशन के लिए, जो भी ऐसे वेटलैंड हैं जिनके कंजर्वेशन की ज़रूरत है, उन्हें रामसर साइट की लिस्ट में शामिल किया जाता है और फिर उस पर खासा ध्यान दिया जाता है। तो ये पांच नई साइट्स जो शामिल हुई हैं कौन सी हैं? कराईवेटी बर्ड सेंचुरी, ये तमिलनाडु में है। Longwood Shola reserve forest Tamil Nadu में, मगादी केरे कंजर्वेशन रिजर्व कर्नाटका में, अनकासमुद्रा बर्ड कंजर्वेशन रिजर्व कर्नाटका में और अघानाशिनी एस्चुरी कर्नाटका में। तो तीन प्लेसेस हैं कर्नाटका के, दो हैं तमिलनाडु के, पांच ये अभी नए डिक्लेयर किए गए हैं, जिसके बाद अब टोटल रामसर साइट्स भारत में 80 हो गई हैं, 80। अब ये रामसर साइट्स हैं क्या, तो मैं बता चुकी हूँ। वेटलैंड साइट जिसे कंजर्व करने की ज़रूरत होती है या फिर सस्टेनेबल यूज़ जिसका प्रमोट करने की ज़रूरत होती है, ऐसी साइट्स को शामिल किया जाता है। उसकी एक लिस्ट बनाई जाती है, उस लिस्ट में शामिल किया जाता है, इन्हीं को कहा जाता है रामसर साइट्स। रामसर कन्वेंशन एक हुआ था वेटलैंड्स के कंजर्वेशन के लिए ही इस कन्वेंशन को किया गया था। रामसर एक जगह है ईरान में, यहीं पर ये मीटिंग कन्वेंशन हुआ था 1971 में और इसीलिए इसका नाम रामसर कन्वेंशन है क्योंकि रामसर में हुआ था। और कंजर्वेशन ऑफ वेटलैंड्स के लिए ये जाना जाता है। सेकेंड फेब के दिन 2 फरवरी को रामसर कन्वेंशन साइन किया गया था। ठीक है, इसी यही रीज़न है कि 2 फरवरी को हम वेटलैंड डे मनाते हैं। 1971 में रामसर कन्वेंशन स्टेब्लिश किया गया था यूनेस्को के द्वारा और फोर्स में ये आ गया था 1975 में। ठीक है, तो एग्जाम में ये भी पूछ लेते हैं कि रामसर कन्वेंशन फोर्स में कब आया था, तो इसके लिए भी कई बार लोग 71 ही लगा देते हैं, तो ये नहीं होगा, 1975 में ये फोर्स में आया था। अब बेनिफिट, अब वेटलैंड्स की हम कंजर्वेशन की बात ही क्यों कर रहे हैं, क्या ज़रूरत है वेटलैंड्स को कंजर्व करने की, कि इसके लिए कन, एक कन्वेंशन भी हुआ और इसके लिए एक लिस्ट भी तैयार की जाती है जिसमें शामिल की जाती है साइट्स। तो फ़ायदे क्या हैं वेटलैंड के? वेटलैंड के बहुत सारे फ़ायदे हैं, कुछ आपके सामने ये है। सबसे पहली चीज़ है वाटर फिल्ट्रेशन का काम करते हैं वेटलैंड्स, स्टॉर्म से प्रोटेक्शन देने का काम करते हैं, फ्लड कंट्रोल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कमर्शियल यूज़ इनका बहुत है क्योंकि यहाँ पर जो कुछ पेड़ पौधे होते हैं या फिर यहाँ पर जो जीव होते हैं वो कमर्शियल यूज़ के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। फिशिंग के लिए एक इंपॉर्टेंट एरिया है ये। Transportation of goods and passengers wetlands के ज़रिए हो सकता है, इरिगेशन पर्पज़ के लिए इंपॉर्टेंट है, इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए भी इंपॉर्टेंट है, कल्टीवेशन ऑफ पेडी, लोटस, ये सब यहाँ पर पॉसिबल हो सकता है वेटलैंड्स में। और जूट को डिकम्पोज करने के लिए for extracting jute fibre, jute fibre हमें कैसे मिलता है, जूट को डिकम्पोज किया जाता है, पानी में रखा जाता है उनको, उसके बाद जूट फाइबर हमें प्राप्त होता है, एक्सट्रैक्ट होता है उससे, तो फिर उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे कई सारे बेनिफिट्स हैं वेटलैंड्स के, इसीलिए इनको कंजर्व रखना बहुत ज़रूरी है।
तो एक वेटलैंड ऐसा प्लेस है where the land is covered by water, either salt और फ्रेश और समवेयर इन बिटवीन। ठीक है, पानी किसी भी तरह का हो सकता है, नमकीन खारा भी हो सकता है, फ्रेश वाटर भी हो सकता है या फिर दोनों का मिक्सचर भी हो सकता है। वो सारी ऐसी जगह जो, अ, वाटर से कवर्ड है वो लैंड, उसको वेटलैंड बोला जाएगा। वर्ल्ड वेटलैंड्स डे होता है 2 फरवरी को 2024 में। थीम इसकी है wetlands and human wellbeing. Last year वाली थीम थी वेटलैंड रिस्टोरेशन, तो अब इसको भूलकर अब नई वाली को याद कर लीजिए। हाँ, लेकिन अभी हाल फिलहाल में एग्जाम है तो पुरानी याद रखिएगा। टोटल रामसर साइट भारत में 80 हो गई हैं। Highest number of sites Tamil Nadu के पास हैं, 16 रामसर साइट्स, अ, केवल तमिलनाडु में हैं, सबसे ज़्यादा हैं इसके पास। फिर इसके बाद 10 यूपी के पास हैं, जो सेकंड हाईएस्ट नंबर, अ, जहाँ पर है। फिर लार्जेस्ट रामसर साइट कौन सी है? सबसे बड़ी रामसर साइट है सुंदरबंस वेस्ट बंगाल में। और सुंदरबंस की उपयोगिता हम सभी जानते हैं अच्छे से, तो जो उपयोगिता सुंदरबंस की है वही सारी उपयोगिताएं, वही सारे बेनिफिट्स हमें देखने को मिलते हैं सभी वेटलैंड्स में। हालांकि ये ज़्यादा, अ, बेनिफिशियल है बाकियों से। शॉर्टेस्ट या सही शब्द होगा स्मॉलेस्ट रामसर साइट कौन सी है? ये है रेणुका वेटलैंड, हिमाचल प्रदेश में 20 हेक्टेयर के क्षेत्रफल में ये फैली हुई है। अच्छा, अभी हमारे पास 80 हो गई हैं, है ना, 75 थी, 5 और शामिल हुई, लेकिन स-, 75 लेकिन कब हुई थी? Seventy fifth year of independence जो हमने 2022 में सेलिब्रेट किया था, तो उसी को एक तरह से सेलिब्रेट करते हुए 75 रामसर साइट्स भारत की हुई थी 2022 में ही। ठीक है, as of August 2022 the state of Tamil Nadu has the most Ramsar sites in India. 14 Tamil Nadu के पास 2022 में हो गई थी, तब भी सबसे ज़्यादा इसी के पास थी। अभी 2 और इसको मिल गई हैं तो 16 हो गई हैं, अब भी सबसे ज़्यादा यहीं पर हैं। Followed by the state of Uttar Pradesh with 10 sites. 11 नई रामसर साइट 2022 में इंक्लूड की गई थी, 64 थी पहले, फिर 11 और शामिल कर दी गई तो 75 हो गई। ये 11 कौन से शामिल हुई थी? Chitrangudi bird sanctuary, Suchindram Thirur wetland complex, Vaduvur bird sanctuary, Kanjirankulam bird sanctuary, ये सारी तमिलनाडु में है। फिर टम्पारा लेक, हीराकुड रिजर्वायर और अंसुपा लेक ओडिशा में, Haigam wetland, Shalbagh, uh, wetland conservation reserve Jammu Kashmir, Yashwant Sagar Madhya Pradesh में, थाने क्रीक महाराष्ट्र में, ये सारी शामिल की गई थी रामसर साइट्स। अब ये देख लेते हैं which is the first wetland under the Ramsar convention in India. Important है, पहला वेटलैंड कौन है, वेटलैंड साइट कौन सी है जिसको शामिल की गई, किया गया था रामसर कन्वेंशन में? ये चिल्का लेक है, 1981 में इसको शामिल किया गया था, और केवलादेव नेशनल पार्क राजस्थान में है। इन दोनों जगहों को, अ, शामिल किया गया था रामसर, रामसर कन्वेंशन में पहली बार। Which state has no Ramsar sites in India? तो ऐसे कई सारे स्टेट्स हैं जैसे झारखंड, नागालैंड, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और सिक्किम। इनके पास कोई भी रामसर साइट नहीं है। हम यहाँ पर कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। Which state achieved record with highest number of Ramsar sites in India? हम देख चुके हैं कई बार, तमिलनाडु है ये। 16 रामसर साइट तमिलनाडु के पास हैं टोटल, 2 और इसको मिली हैं रिसेंटली, इससे पहले 14 थी। 2 कौन सी हैं? Longwood Shola reserve forest in the Nilgiris और Karaivetti bird sanctuary in Ariyalur.
तमिलनाडु की 16 कौन सी हैं ये एक बार देख लेते हैं सारी। Karaivetti bird sanctuary, Longwood Shola reserve forest, Point Calimere wildlife and bird sanctuary, Karikili bird sanctuary, Pallikaranai marsh reserve forest, Pallikaranai marsh reserve forest, Pichavaram mangrove, Gulf of Mannar marine biosphere reserve, Vembanad wetland complex, Chitrangudi bird sanctuary, Suchindram Thirur wetland complex, Vadiyar bird sanctuary, Kanjirankulam bird sanctuary, Vellode bird sanctuary, Uday Marthandapuram bird sanctuary, Koonthankulam bird sanctuary और वेदनथंगल बर्ड सेंचुरीज। तो ये 16 हो गए ना, 16, हाँ ये 16 साइट्स ऐसी हैं जो रामसर कन्वेंशन में शामिल हैं, तमिलनाडु की हैं। Aghanashini estuary of which state has been declared a Ramsar site? ये कहाँ का है? कर्नाटका का ये जगह है, कर्नाटका की। As of February 2024 how many Ramsar sites are there in India? 2024 फरवरी में अभी हम देखते हैं तो भारत में रामसर साइट्स हैं 80, 80 नंबर हो गया इनका 75 से। ये वही स्लाइड है जो हमने स्टार्टिंग में देखी थी। When is World Wetlands Day celebrated every year? ये दिन हर साल 2 फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। थीम इस बार की है wetlands and human wellbeing. Last year की थीम थी वेटलैंड्स रेस्टोरेशन। और बाकी ये कहानी मैं आपको बता ही चुकी हूँ। Tampara lake is located in which state? ये लोकेटेड है उड़ीसा में। उड़ीसा में कुछ और रामसर साइट्स हैं, चिल्का लेक जो सबसे पहली रामसर साइट है भारत की, Bhitarkanika mangroves, Satkosia gorge, Tampara lake, Hirakud reservoir और Ansupa lake. Hirakud reservoir is located in which state? तो पीछे अभी हमने लिस्ट में देखा था उड़ीसा में है ये। Sakhya Sagar wetland is located in which state? ये है मध्य प्रदेश में। पाला वेटलैंड कहाँ पर है? मिजोरम में है, तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा। मिजोरम का पहला वेटलैंड है under the Ramsar convention. Kabartal wetland is located in which state? ये लोकेटेड है बिहार में। कोलेरू लेक कहाँ पर है? कोलेरू लेक है आंध्र प्रदेश में। It is one of the largest fresh water lakes in India और कृष्णा और गोदावरी डेल्टा के बीच में है ये आंध्र प्रदेश में। ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर मैप में मेंशन की गई हैं, तो आप देख सकते हैं, सारी नहीं है, कुछ कुछ हैं सिर्फ। नाल सरोवर बर्ड सेंचुरी कहाँ पर है? गुजरात में। राजस्थान में Sambhar lake, Keoladeo national park, Keoladeo national park और चिल्का लेक ये पहले हैं। कोलेरू लेक ये रहा, फिर पॉइंट कैलिमर वाइल्ड लाइफ और bird sanctuary, Vembanad Kole wetland, Sasthamcotta lake और अष्टमुडी वेटलैंड ये केरला में है सारे। अपर गंगा रिवर ये उत्तर प्रदेश में है, भोज वेटलैंड एमपी में है, तो इस तरह से आप देख सकते हैं इनको। अगला क्वेश्चन है Khijadiya wildlife sanctuary is located in which state? ये लोकेटेड है गुजरात में। About 300 species of migratory birds have been recorded here in 2022। Wadhwana wetland, इसको भी रामसर कन्वेंशन में शामिल किया गया, वडोदरा गुजरात में है ये जगह।
Which of the following is not a wetland site under Ramsar convention? कौन सी है ये? जयसमंद राजस्थान में, ये वेटलैंड के अंदर नहीं आता। बाकी लोकटक लेक, भितरकनिका उड़ीसा, रुद्रसागर त्रिपुरा, ये सारे वेटलैंड्स हैं जो कि रामसर कन्वेंशन में शामिल हैं। The wetland of Ashtamudi is located in, ये कहाँ पर है? केरला में है। सस्थमकोट्टा लेक, अष्टमुडी लेक और वेम्बनाथ कोल वेटलैंड, ये सारे केरला के हैं। Chandratal wetland is located in which state? ये हिमाचल प्रदेश में है। चंद्रताल वेटलैंड जो है ग्लेशियाटिक वेटलैंड है, कोल्लम डिस्ट्रिक्ट में है और large palm shaped water body है ये। अगला आता है भोज वेटलैंड कहाँ पर है? हमने मैप में देखा था, मध्य प्रदेश में है। एमपी के कुछ और वेटलैंड्स हैं, सिरपुर वेटलैंड, यशवंत सागर और Sakhya Sagar lake. Which of the following is a oxbow wetland? Oxbow wetland इनमें से है लोकटक लेक मणिपुर में, एक फ्रेश वाटर लेक है नॉर्थ ईस्ट इंडिया की और लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। Which of the following is a sedimentation reservoir? मतलब ऐसा रिजर्वायर जो सेडिमेंट से बना है, अवसाद से बना हुआ है, ये है रुद्र सागर त्रिपुरा में। Tso Kar wetland is in which region of India? Tso Kar Ladakh में है। बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर लोकेटेड है? उत्तर प्रदेश में। और हैदरपुर वेटलैंड ये भी उत्तर प्रदेश में ही है। उत्तर प्रदेश के 10 जो शामिल किए गए थे 2022 में, ये हैं समान बर्ड सेंचुरी, सुर सरोवर, सरसाई नावर झील, Nawabganj bird sanctuary, Samaspur bird sanctuary, Sandi bird sanctuary, Parvati Agra bird sanctuary, upper Ganga river, Haiderpur wetland, Bakhira bird sanctuary. Which of the following states has the Ramsar wetland site named Deepor Beel? Deepor Beel है असम में। Upper Ganga river Ramsar site कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है। फिर अगला आता है which country has the most number of Ramsar wetland sites in the world? World में सबसे ज़्यादा किसके पास है? तो ये यूनाइटेड किंगडम में, ऑप्शन सी करेक्ट है। कितने? 175 साइट्स ऐसी हैं जो रामसर में शामिल हैं, यूके में है। और फिर मैक्सी मैक्सिको के पास है 142 साइट्स। तो ये टॉप टू कंट्रीज़ हैं जिनके पास highest number of Ramsar wetland site हैं वर्ल्ड में। भारत के पास कितनी है? 80। Which of the following is the largest wetland in the world? ये है पेंटानल वेटलैंड्स, साउथ अमेरिका में है। वर्ल्ड की largest wetland is the Pantanal, जो कि कवर करती है 2 lakh square kilometre during the wet season through Brazil, Paraguay and Bolivia. और इसका 80% ब्राज़ील के अंदर आता है, बाकी 20% पराग्वे और बोलिविया में भी। It is a land of flooded grasslands, savannas and tropical forest. फिर ये चीज़ भी याद रख सकते हैं, वर्ल्ड का पहला site under under the Ramsar convention ये शामिल किया गया था ऑस्ट्रेलिया में, कोबर्ग पेनिनसुला। 1974 में इसको रामसर साइट का दर्जा मिला था, दुनिया का पहला साइट है ये ऐसा। Sultanpur Ramsar site is located in which state? ये है हरियाणा में। थोल वेटलैंड कहाँ पर है? गुजरात में है। फिर आता है next, Which is the smallest Ramsar site in India? ये है Renuka wetland. Largest Ramsar site Bharat की कौन सी है? सुंदरबन, वेस्ट बंगाल में। Which state of India has the largest number of Ramsar sites? ये भी हम देख चुके हैं, तमिलनाडु। कितनी है? सोलह। Which of the following are the first Ramsar sites in India? पहली रामसर साइट चिल्का लेक और केवलादेव नेशनल पार्क। 1981 में इनको रामसर साइट के तौर पर रिकॉग्नाइज किया गया था पहली बार। Which of the following is the Ramsar site of Jammu Kashmir? Jammu Kashmir की रामसर साइट इनमें से कौन सी है? यह है होकेरा वेटलैंड। इसके अलावा वुलर झील और सुरिनसर मानसर लेक। और रिसेंट में इनको शामिल किया गया है 2022 में ही हैगम वेटलैंड और Shalbugh wetland conservation reserve. Which of the following is not the Ramsar site of Uttar Pradesh? यह है सुल्तानपुर नेशनल पार्क, उत्तर प्रदेश का रामसर साइट ही नहीं है। Ropar lake and Nangal wildlife sanctuary are the Ramsar sites of which state of India? ये दोनों ही प्लेस पंजाब के हैं। इनके अलावा पंजाब का Keshopur Miani community reserve, Beas conservation reserve और खान कांजली वेटलैंड, ये सारे हैं पंजाब के Ramsar sites. Sambhar lake is the Ramsar site of which state of India? Sambhar lake Rajasthan में है। इंडिया की लार्जेस्ट सलाइन लेक है और राजस्थान में जो सॉल्ट प्रोडक्शन होता है, नमक का उत्पादन होता है, उसका ये बहुत बड़ा सोर्स है। Nandur Madmaheshwar is located in which state? ये लोकेटेड है महाराष्ट्र में। थाने क्रीक और लोनार लेक ये भी यहीं पर है महाराष्ट्र में। भिंदवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है? ये है हरियाणा में। फिर रिसेंट, फिर यहाँ पर देख लेते हैं कुछ रिसेंट की रामसर साइट। रिसेंट मतलब 2022 में जो हमने देखा था शामिल हुई थी रामसर साइट्स में। यह Tampara lake Odisha, Hirakud reservoir Odisha, Ansupa lake Odisha, Yashwant Sagar Madhya Pradesh में, Chitrangudi bird sanctuary Tamil Nadu, Suchindra Suchindram Thirur wetland complex Tamil Nadu, Veduvur bird sanctuary Tamil Nadu, Kanjirankulam bird sanctuary Tamil Nadu, Thane creek Maharashtra में, Haigam wetland conservation reserve Jammu Kashmir में, शालबग वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व है जम्मू कश्मीर में। ठीक है, आगे यहाँ पर देखिए थोड़ा सा और रिवाइज कर लेते हैं। सस्थम कोट्टा लेक केरला में, Ashtamudi Kerala, Vembanad Kole wetland Kerala, Bhoj wetland MP में भोपाल में, साख्य सागर शिवपुरी एमपी में, सिरपुर वेटलैंड भोपाल एमपी में, यशवंत सागर भी एमपी में। महाराष्ट्र में है नंदुर मदमहेश्वर और Thane creek Lonar lake, Keoladeo national park और सांभर लेक ये दोनों हैं राजस्थान में। पाल पाला वेटलैंड मिजोरम में, रंगनाथित्तु बर्ड सेंचुरी कर्नाटका में, कोलेरू लेक ये है आंध्र प्रदेश में, सोम सोमोरिरी लद्दाख, सोकर लेक लद्दाख में, Chilka lake Odisha, Wular lake Jammu Kashmir, Bhitarkanika mangroves Odisha, east Kolkata wetlands West Bengal में, Pong dam lake Himachal Pradesh, Nanda lake Goa में है। और लास्ट में ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए अब, Ashtamudi lake is located in which state? Bihar, Orissa, Kerala या फिर मध्य प्रदेश? आंसर बताइएगा इसका कमेंट में और इसी के साथ वीडियो का होता है and. Thank you so much for watching. जय हिंद।